नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के वीडियो में। आज अपन परिचर्चा करने वाले हैं राजस्थान की जो जनजातियां हैं उसके महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक है, जहां से अपने एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्या-क्या क्वेश्चन बनते हैं जनजातियों से, किस प्रकार का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, उनके बारे में अपने यहाँ चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सा पॉइंट है, बहुत छोटा पॉइंट है पर बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ से अपने एग्जाम में एक क्वेश्चन आने की संभावना प्रबल रहती है। तो इसको अच्छे से देखना है। राजस्थान जीके का बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, राजस्थान में कौन सी जनजाति सर्वाधिक पाई जाती है, ठीक है। तो देखिए सर्वाधिक जो जनजाति होती है वो होती है यहाँ पे मीणा जनजाति। देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, मीणा जनजाति हो जाएगा। अब यहाँ पे अपने को इनके नंबर पता होने चाहिए। तो सबसे ज़्यादा जो होता है मीणा जनजाति होती है, उसके बाद में नंबर आता है भील का, उसके बाद में आता है गरासिया और सबसे लास्ट में होता है सहरिया, ठीक है। तो एम बी जी एस से इसको अपने को याद रख सकते हैं, एम बी जी एस, ठीक है। ये इसका घटता हुआ क्रम हो जाएगा। तो सर्वाधिक जनसंख्या इनमें मीणा की होती है, ठीक है। ये हुआ अपना पहला प्रश्न। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, कुकड़ी की रस्म किस जनजाति से संबंधित है? तो पहली बात, कुकड़ी की रस्म होती क्या है? तो इसमें देखिए जो लड़की होती है, युवती होती है और जिसकी शादी होने वाली है, उसको अपनी चारित्रिक पवित्रता की परीक्षा देने के लिए एक रस्म अदा करनी पड़ती है, जिसे क्या बोला जाता है, कुकड़ी की रस्म बोला जाता है। और ये जो कुकड़ी की रस्म होती है ये होती है सांसी जनजाति में, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जो कि कई बार एग्जाम्स में रिपीट होता है, ठीक है। तो इसका ध्यान रखना अपने। कुकड़ी की रस्म किस जनजाति में होती है? सांसी जनजाति में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस जनजाति का मुखिया भोपा कहलाता है? तो देखिए भोपा जो होता है किस जनजाति का होता है? कथोड़ी जनजाति का मुखिया क्या कहलाता है? भोपा। सभी जनजातियों का जो मुखिया होता है, सभी जनजातियों में समाज का जो मुखिया होता है उसको एक पर्टिकुलर टर्म दी जाती है, पर्टिकुलर नाम से जाना जाता है, जहाँ से अपनी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इन सभी के जो मुखिया होते हैं वो अपने को ध्यान में रखने हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन पूछा है भोपा के लिए, तो जो भोपा होता है वो किसका मुखिया होता है? कथोड़ी जनजाति का मुखिया होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कंजर जनजाति में मुखिया कहलाता है, ठीक है, वही क्वेश्चन रिपीट हो गया। कंजर जनजाति का जो मुखिया होता है उसे क्या बोलते हैं अपन? पटेल कहा जाता है, ठीक है। कंजर जनजाति का मुखिया क्या है? पटेल। जबकि भोपा किसे कहा था अपन ने? कथोड़ी जनजाति के मुखिया को कहा था। ये दो क्वेश्चन अपने को याद रखने, ठीक है। आगे भी इस प्रकार के प्रश्न आ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चक्री नृत्य किसके द्वारा किया जाता है? तो चक्री नृत्य बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये किया जाता है कंजर जनजाति की बालिकाओं द्वारा, ठीक है। कंजर जनजाति से संबंधित है चक्री नृत्य, पहली बात। और दूसरा क्वेश्चन बनता है चक्री नृत्य किया जाता है। अब इसमें ऑप्शन ऐसे भी दे सकता हूँ, कंजर बालाओं द्वारा, कंजर बालकों द्वारा, ठीक है। तो अपने को क्या ध्यान रखना है, कंजर जनजाति की बालिकाओं द्वारा किया जाता है ये, बालाओं द्वारा, ठीक है। कंजर बालाओं द्वारा किया जाने वाला नृत्य क्या है? चक्री नृत्य कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जोगणिया माता चित्तौड़गढ़ किस जनजाति की कुलदेवी है? तो जोगणिया माता जो चित्तौड़गढ़ है वो कंजर जनजाति की कुलदेवी मानी जाती है, ये अपने को ध्यान में रखना है। जोगणिया माता चित्तौड़गढ़ किसकी कुलदेवी मानी जाती है? कंजर जनजाति की, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा option number second. Next question देखिए फिर, मीणा जनजाति सर्वाधिक पाई जाती है, ठीक है। मीणा जनजाति राजस्थान में सर्वाधिक पाई जाती है, मीणा जनजाति राजस्थान में सर्वाधिक पाई जाती है। अब क्वेश्चन क्या है ये अपना कि किस जिले में सर्वाधिक है, तो इसका आंसर क्या होगा? जयपुर जिले में मीणा जनजाति सर्वाधिक पाई जाती है, ठीक है, ये याद रखना अपने को। और उदयपुर जिले में क्या होती है, सभी आदिवासियाँ, सभी आदिवासी जनजातियाँ सर्वाधिक पाई जाती है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या करेंगे अपन, मीणा जनजाति सर्वाधिक पाई जाती है जयपुर जिले में, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सी जनजाति राजस्थान में सर्वाधिक है? वही क्वेश्चन रिपीट हो गया, जो अभी पहला पहला क्वेश्चन था वही है। सर्वाधिक कौन सी है? मीणा है, उसके बाद में कौन सी है? भील है, उसके बाद में कौन सी है? गरासिया है, और सबसे कम कौन सी है? सहरिया है। इन चारों की तुलना करें तो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन रिपीट होता है बार बार, इसका आंसर है मीणा जनजाति राजस्थान में सर्वाधिक है। नेक्स्ट देखिए, किस जनजाति के युवा मेले में अपना जीवन साथी चुनते हैं? तो देखिए, मेले में जीवन साथी चुनने की जो परंपरा है वो किस जनजाति में है? गरासिया जनजाति में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसको अपने को ध्यान में रखना है। गरासिया जनजाति के जो युवा होते हैं वो मेले में जीवन साथी चुनते हैं, ऐसी इस जनजाति में परंपरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत जनसंख्या आदिवासी है? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर होता है तेरह पॉइंट पाँच परसेंट, ठीक है, साढ़े तेरह प्रतिशत जनसंख्या कितनी है जो आदिवासी है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. Next question देखिए, फायरे फायरे रणघोष किस जनजाति से संबंधित है? देखिए, फायरे फायरे क्या है? रणघोष है। रणघोष का मतलब क्या है? युद्ध की चेतावनी। जैसे कोई युद्ध का संकेत आया, ठीक है, पता लगा कि आक्रमण किया जा रहा है कबीले पर, तो एक व्यक्ति क्या करता है? फायरे फायरे का उद्घोष करता है। बार बार क्या बोलता है? फायरे फायरे। तो ये क्या है? रणघोष है एक प्रकार का। और ये किस जनजाति से संबंधित है? भील जनजाति से संबंधित है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चार। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है अपने को। फायरे फायरे रणघोष जो होता है वो भील जनजाति से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गमेती होता है, वही क्वेश्चन आ गया, किस जनजाति का मुखिया है गमेती? तो गमेती जो होता है वो भीलों का मुखिया कहलाता है, ठीक है। भील का जो मुखिया है वो क्या है? गमेती कहलाता है, ठीक है। सहरिया का जो मुखिया होता है उसे क्या बोलते हैं अपन? कोतवाल बोला जाता है।
ठीक है, ये अपने को ध्यान रखना, आगे देखेंगे अपन। गमेती क्या है, यहाँ पे क्या ध्यान रखना है, भीलों का प्रमुख क्या कहलाता है, गमेती। तो इसका आंसर क्या कर देंगे अपन, ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अब, सर्वाधिक जनजातियाँ किस जिले में पाई जाती है? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सर्वाधिक जो जनजातियों की जनसंख्या है वो किस जिले में है? उदयपुर जिले में। ठीक है, सर्वाधिक आदिवासी जनसंख्या किस जिले में पाई जाती है? उदयपुर में पाई जाती है, नंबर एक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अब, आदिवासी जनसंख्या न्यूनतम किस जिले में है? ठीक है, पहला क्वेश्चन क्या देखा अपन ने, सर्वाधिक कौन से जिले में होती है और न्यूनतम किस जिले में होती है। तो न्यूनतम अगर अपने से पूछा जाए तो उसका आंसर क्या करना है अपने को, बीकानेर। बीकानेर जिले में आदिवासी लोग सबसे कम पाए जाते हैं, ठीक, जबकि उदयपुर में आदिवासी लोग सर्वाधिक पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, अब इनके अनुपात की बात करें अपन कि आदिवासी जनसंख्या का अनुपात सर्वाधिक होता है। अनुपात का मतलब क्या होता है, जो बाकी जनसंख्या है उसकी तुलना में आदिवासी लोगों की संख्या सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, तो इसका आंसर होता है बांसवाड़ा ज़िले में। ठीक है, सर्वाधिक अनुपात आदिवासियों का कहाँ पे है, बांसवाड़ा जिलों में, बांसवाड़ा ज़िले में। और सबसे न्यूनतम किस में है, नागौर में। देखो इसको अपन ऐसे याद रखेंगे, जो अनुपात की बात करता है आदिवासियों की तो सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, बांसवाड़ा में होता है, और सबसे कम कहाँ पे होता है, नागौर में होता है। ठीक है, बांसवाड़ा से बी ए एन। नेक्स्ट देखिए, आदिवासी जनसंख्या का अनुपात न्यूनतम किस जिले में है, तो न्यूनतम किस जिले में है, नागौर में। अभी अपन ने देखा, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका सही, ऑप्शन नंबर दो, नागौर जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भराड़ी क्या है? तो देखिए भराड़ी जो है वो क्या है, भील जनजाति की कुलदेवी को भराड़ी बोला जाता है। ठीक है, भील समाज की जो कुलदेवी होती है उसे क्या बोला जाता है, भराड़ी। और भीलों का जो कुलदेवता होता है उसे क्या बोलते हैं, टोटम। भीड़ों के कुल, भीलों के कुल देवता को क्या बोला जाता है, टोटम बोला जाता है। और भीलों का जो घर होता है, घर को क्या बोला जाता है, कू बोला जाता है। ठीक है, और जो झोंपड़ा होता है भीलों का उसे क्या बोला जाता है, टापरा बोला जाता है। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट से पॉइंट है भील से रिलेटेड जो अपने को ध्यान में रखने हैं। यहाँ पे क्वेश्चन क्या अपना, भराड़ी क्या है, तो भराड़ी क्या हो जाएगी, भील समाज की कुल देवी, यानी ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टोटम क्या है। अभी अपन ने देखा टोटम क्या है, भीलों का कुल देवता। भीलों का जो कुल देवता होता है उसे क्या बोलते हैं, टोटम बोलते हैं। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अब, गरासिया जनजाति बहुतायत में पाई जाती है। तो देखिए ये दो चीज़ें हैं, गरासिया जनजाति कहाँ पे पाई जाती है, सहरिया जनजाति कहाँ पाई जाती है, और डामोर जनजाति कहाँ पाई जाती है, मीणा जनजाति सर्वाधिक कहाँ पाई जाती है। ये कुछ क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट जो अपने को ध्यान में रखने हैं। तो गरासिया जो जनजाति है वो कहाँ पाई जाती है, आबू रोड क्षेत्र सिरोही जिले में। ठीक है, आबू रोड क्षेत्र सिरोही में सर्वाधिक कौन सी जनजाति होती है, गरासिया होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक। अब देखिए सीमलवाला, सीमलवाड़ा डूंगरपुर, इसमें कौन सी जनजाति पाई जाती है, सर्वाधिक डामोर पाई जाती है।
डामोर जनजाति पाई जाती है। काणोता जयपुर जयपुर की बात करें तो मीणा जनजाति सर्वाधिक है, ठीक है। जबकि बारह ज़िले में कौन सी जनजाति पाई जाती है? सहरिया जनजाति पाई जाती है, ठीक है, सहरिया। किशनगढ़ और शाहबाद तहसील है बारह ज़िले की, जहाँ पे सहरिया जनजाति पाई जाती है। तो गरासिया जनजाति सर्वाधिक कहाँ हो जाएगी? आबू रोड सिरोही में। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें ये अपने को ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गरासिया जनजाति में मुखिया कहलाता है। तो गरासिया का जो मुखिया होता है उसे क्या बोला जाता है? सहलोत बोला जाता है, ठीक है। गमेती किसे बोला था अपन ने? भीलों के मुखिया को बोला था, ठीक है। कोतवाल किसे बोलेंगे? सहरिया का जो मुखिया होता है, सहरिया जनजाति, सहरिया जनजाति का जो मुखिया होता है उसे क्या बोला जाता है? कोतवाल बोला जाता है। और पटेल किसे बोला जाता है? कंजर जनजाति के मुखिया को कट, पट, पटेल बोला जाता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है। गरासिया जनजाति का मुखिया क्या कहलाता है? सहलो। तो यहाँ आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, गरासिया जनजाति के लोग किस पक्षी को आदर्श पक्षी मानते हैं? ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। गरासिया जनजाति के लोग किस पक्षी को आदर्श पक्षी मानते हैं? इसका आंसर क्या होता है? तीतर नहीं होता, बटेर नहीं होता, मुर्गा नहीं होता। इसका आंसर क्या होता है? मोर। मोर को आदर्श पक्षी मानते हैं गरासिया जनजाति के लोग। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number four. नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, कौन सा कथन गरासिया के लिए सत्य है? गरासिया जनजाति के लिए कौन सा कथन सत्य है? यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन दे रखा है, गरासिया जनजाति में विवाह में ब्राह्मण अनुपस्थित होता है तो उसे मोरबंदिया कहते हैं। ये क्या पूछना चाह रहे हैं अपने को? देखिए तीनों जो कथन दे रखे हैं उनमें विवाह से संबंधित बात कर रहा है ये। इस क्वेश्चन में विवाह से संबंधित बात की गई है। तो अपने को ध्यान में क्या रखना है कि गरासिया जो जनजाति होती है उसमें दो प्रकार के विवाह होते हैं। एक तो होता है मोरबंदिया विवाह और एक होता है पहरावना, ठीक है। विवाह को क्या बोलते हैं? मोरबंदिया और पहरावना। अब मोरबंदिया जो विवाह होता है उसमें क्या होता है? ब्राह्मण उपस्थित होता है, ठीक है। ब्राह्मण को बी से लिख रहा हूँ, बी पॉजिटिव। अगर ब्राह्मण प्रेजेंट है तो उसे क्या बोलते हैं? मोरबंदिया। और ब्राह्मण एबसेंट है, ठीक है, बी नेगेटिव है, ब्राह्मण एबसेंट है तो उस केस में उसको क्या बोलते हैं? पहरावना बोलते हैं। अब देखिए कौन सा ऑप्शन इससे मैच कर रहा है। गरासिया जनजाति के विवाह में ब्राह्मण अनुपस्थित है तो उसे मोरबंदिया कहते हैं। गलत बात हो गई, क्या बोला मैंने? गरासिया जनजाति के विवाह में अगर ब्राह्मण उपस्थित है तो उसे मोरबंदिया कहेंगे। गरासिया जनजाति के विवाह में यदि ब्राह्मण उपस्थित है तो उसे मोरबंदिया कहेंगे। ये सही है ऑप्शन नंबर बी। तीसरा देखिए, गरासिया जनजाति के विवाह में अगर ब्राह्मण उपस्थित है तो उसे पहरावना कहते हैं। ये गलत बात हो गई, ठीक है। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। ये दोनों चीज़ें अपने को ध्यान में रखनी है। मोरबंदिया कब होगा? जब ब्राह्मण उपस्थित है, और पहरावना कब है? जब ब्राह्मण अनुपस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पटका है जामा या अंगरखी के ऊपर पहना जाने वाला वस्त्र। देखिए पटका जो होता है वो क्या होता है? भील जनजाति के लोगों द्वारा जामा या अंगरखी के ऊपर पहना जाने वाला वस्त्र है पटका, ठीक है, जो क्या काम आता है? तलवार को रखने के काम में आता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, झेला क्या है? तो झेला क्या होता है? पुरुषों का वस्त्र, आदिवासी महिलाओं का वस्त्र, आदिवासी महिलाओं का हथियार, आदिवासी पुरुषों का आभूषण। पुरुषों का आभूषण होता है झेला, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चार। ये याद रखना अपने को, झेला किसे कहा जाता है? तो आदिवासी पुरुषों का जो आभूषण होता है उसे क्या बोलते हैं अपन? झेला बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मनखारो मेला किस जनजाति से संबंधित है? मनखारो, मनखारो जो मेलो होता है वो किस जनजाति से संबंधित होता है? तो यहाँ पे पूछना चाह रहा है अपने को जनजाति का नाम, जिसे मनखारो मेला। देखिए मनखारो जो मेला जो होता है वो संबंधित होता है गरासिया जनजाति से, ठीक है। कहाँ पे लगता है ये? सिरोही क्षेत्र, आबू रोड। कहाँ पे लगता है ये? आबू रोड सिरोही में, ठीक है। और ये किससे संबंधित है? गरासिया से। जबकि सहरिया जनजाति से संबंधित क्या है? सीताबाड़ी, जो कहाँ है? बारा में, जिसे क्या बोला जाता है? आदिवासियों का कुंभ बोला जाता है, ठीक है। दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है, अपने को ध्यान में रखनी है। मनखारो मेला किससे संबंधित है? गरासिया से। और आदिवासियों का कुंभ किससे संबंधित है? सहरिया जनजाति से। नेक्स्ट देखिए, सहरिया जनजाति बहुतायत से पाई जाती है। अब ये क्वेश्चन पहले डिस्कस कर चुके हैं अपन। सहरिया जनजाति कहाँ पाई जाती है? बारा में, ठीक है। अब बारा की कौन सी तहसीलें हैं? वो शाहबाद और किशनगंज, किशनगंज दो तहसील हैं बारा की, जहाँ पे सहरिया जनजाति बहुतायत से पाई जाती है। जबकि आबू रोड सिरोही में गरासिया जनजाति होती है और डूंगरपुर सीमलवाड़ा यहाँ पे कौन सी जनजाति होती है? डामोर जनजाति होती है। और भरतपुर में कौन सी जनजाति पाई जाती है? कथोड़ी जनजाति पाई जाती है, ठीक है। ये अपने को याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शहरियों का कुंभ कहा जाता है। अभी देखा अपन ने, शहरियों का कुंभ किसे कहा जाता है? सीताबाड़ी बारा, ठीक है। सीताबाड़ी बारा में शहरियों का कुंभ लगता है, या आदिवासियों का कुंभ भी बोल सकते हैं इसको, जो कि सहरिया जनजाति से संबंधित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, सहरिया जनजाति में मुखिया कहलाता है। अभी अपन ने डिस्कस किया था ये क्वेश्चन, सहरिया जनजाति का जो मुखिया होता है उसे क्या बोलते हैं? कोतवाल बोला जाता है, ठीक है। जबकि गरासिया जनजाति का जो मुखिया होता है उसे क्या बोलते हैं अपन? सहलोत बोलते हैं, ठीक है। पटेल किसे बोला था? कंजर जनजाति का प्रमुख या मुखिया। जबकि गमेती किसे कहा था? भील जनजाति का मुखिया। और सहलोत क्या है? गरासिया जनजाति का मुखिया, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो अपने को एग्जाम के लिए याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लेंगी नृत्य किस जनजाति से संबंधित है? तो लेंगी जो नृत्य होता है वो किस जनजाति से है? सहरिया जनजाति से संबंधित, याद रखना है। जबकि चक्री नृत्य देखा था पढ़ने को, वो किससे संबंधित था? कंजर जनजाति से संबंधित था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आदिवासियों का मृत्यु भोज कहलाता है। ये देखिए, आदिवासियों का जो मृत्यु भोज होता है वो क्या कहलाता है? लोकाई कहलाता है। ये याद रखना अपने को, लोकाई क्या है? आदिवासियों का मृत्यु भोज। अगर यही क्वेश्चन भीलों के लिए पूछा जाए, ठीक है, भील का मृत्यु भोज क्या कहलाता है, तो भील का जो मृत्यु भोज होता है उसे क्या बोलते हैं? कायटा बोला जाता है। ये दोनों टर्म अपने को, दोनों शब्द अपने को याद रखने हैं। यहाँ से अपने एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आदिवासियों का मृत्यु भोज पूछे तो लोकाई करना है और भील का मृत्यु भोज पूछे तो क्या करना है? काइटा करना है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट से क्वेश्चन आज अपन ने देखे राजस्थान में पाई जाने वाली जनजातियों से संबंधित, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को देखिए और इन क्वेश्चंस को याद रखिए। धन्यवाद।